आपने जब भी कभी विण्टो गलास की सफाई की होगी तो एक चीज़ आपने जरूर नोटिस क्या होगा कि गलास को अंदर से सफाई करने में हमें कोई परिसानी नहीं होती है लेकिन बारे जब बाहर से सफाई करने की होती है तब बहुत समस्या आती है और अच्छी तरग गलास की सफाई भी नहीं हो पाती है इसी समस्या को हल करने के लिए गैजट्स की लिष्ट में नमबर टेन पर है डवल साइड मेगनेटिक विंडो किलियनर इसमें पावरफुल मेगनेट लगा हुआ है जो विंडो की गलास को दोनों तरब से सफाई करने की काविलियत रखता है और इसकी खास बात तो यह है कि इसके मेगनेटिक फोर्स को जरूरत के हिसाब से एड़जस्ट कर पाएंगे जिससे आप इजी वे में किसी भी गलास को नुकसान पहुचाए बिना उसकी अच्छी तरह सफाई कर पाएंगे नंबर नाइन पर है फरनीचर लिप्टर विट स्लाइडर्स दोस्तों जब घर की सफाई करने की बारी आती है तो दिमाग में बहुत सा बना रहता है कि घर के भारी भर कम फरनीचर को कौन हटाएगा औ तो यह समस्या तब और भी बड़ी हो जाती है जब आप घर में अकेले हो तो इसी समस्या को हल करने के लिए इस फरनीचर लिप्टर विट स्लाइडर्स को बनाया गया है जिससे आप किसी दुसरे लोगों की मदद लिए मिना घर की भारी भर कम फरनीचर को इजली हटा पाएंगे और उस जगह की अच्छी तरह सफाई कर पाएंगे नमबर एट पर है लीवर गीर मल्टी टूल दोस्तों यह एक अनोखा और मज़िदार गैजेट है जो देखने में तो कोई खास नहीं लगता है लेकिन जब आप इसको ओपन करते हैं तो यह खास बन जाता है औ आप खुद भी देख पा रहे होंगे इसे कैरी करना भी बिल्कुल असान है क्योंकि इसे मोडने के बाद एक छोटू सा गैजेट बन जाता है जिसे पोकेट में भी इजली रख पाएंगे नमबर सेबन पर है रीचार जेवल सावर दोस्तों सावर में नहाने का तो हर कोई स इतना मजा आएगा इसी मजे को पूरा करता है यह रीचार्जेवल सावर जिसे आप इंडोर या आउटडोर कहीं पर भी यूज में ला सकते हैं सिर्फ आप बाल्टी में पानी भर लें और इस सावर के एक हिस्से को पानी में डुआ दें फिर आप बड़े मजे की साथ दन की सीचाई के लिए नंबर 6 पर है USB रीचार्जेवल बैटरीस दोस्तों आपने ऐसे सिंपल बैटरी तो बहुत देखा होगा जिसे एक बार यूज करने के बाद उसे फैक देते होंगे लेकिन यह USB रीचार्जेवल बैटरीस उनसे थोड़ा आलाग है काम तो दोनु बै आएक नहीं रहता है लेकिन इसके विप्रीद इस USB रीचार्जेवल बैटरी को आप बार बार रीचार्ट करके इसे लंबे समय तक यूज कर पाएंगे और अपने कुछ पैसे को बचा पाएंगे नंबर 5 पर है और बाटू इस गैजिट का नाम को आपको अजीब लगा और आप चाहते हैं अपना बीट और ताल खुद से किरियेट करों बिना किसी ताम जाम के यह लोफी सौंग्स बनाने की रूची रखते हैं तो यह छोटी सी गैजेट भूती कमाल की चीज है इसमें बड़े-बड़े हार्मोनियम और बास मास्टर के सारे गुन है जिसे एक बार यूज करेंगे तो आप इसके दिवाने हो जाएंगे तो चलिए मैं आपको इसके एक जलग को दिखाता हूँ नमबर भोर पर है मीनी प्रिंट पेन दोस्तों यह बहुती मज़ेदार प्रिंटिंग पेन है जिसकी मज़द से आप इसली किसी भी चीजों पर राइटिंग को प्रिंट करवा सकते हैं और इसकी खास बात को यह है कि इसको आप मोबाइल पॉन से कनेक्ट करके किसी भी सेफ या वर्ड का इनकूर दे सकते हैं और उससे प्रिंट करवा सकते हैं तो दोस्तो हैन या कमाल की प्रिंटिंग पेन नमबर थ्री पर है इस मॉलेस्ट टीवी दोस्तों या 90 की जवाने का सबसे जोटा टीवी है जो बिलकुल रियल टीवी के तरह काम करता है इसमें रियल टीवी की तरह गाने और वीडियो को चला सकते हैं इस टीवी की मज़ेदार बात तो यह है कि इस टीवी को चलाने के लिए भी रियल टीवी की तरह रिमोट की जरूरत पड़ती है जो इस टीवी को खास बनाती है इसको इस परकार डिजाइन क्या गया है जो आपको पुराने जमाने की टीवी को याद दिलाता है इस टीवी क को चलाने के लिए इसमें रिचार्जेबल बैटरी लगा हुआ है जिसे ये उस भी पोट की मदद से चार्ज कर सकते हैं और टीबी को चला सकते हैं नमबर टू पर है लेजर पेन दोस्तों यह पावरफुल लेजर पेन है जिसकी लेजर 5000 फीट तक पहुच सकती है इसकी अनोखे फीचर की बात करें तो इसके आगे वाले हिस्से में रोटेटिंग केप लगा है जिसे रोटेट करके आप अलग अलग पैटर्न को तयार कर ड्राइव ओल रिपेयर पुट्टी दोस्तों यदि आपके भी घरों के दिवालों पर किल ठोकने की बज़ा से यह किसी कारण से दिवालों में कई सारे छोटी-छोटे होल है जो देखने में घर की लूप को भद्धा करती है तो आप इस ड्राइव ओल रिपेयर पुट्ट इसमें कौन सा गैजिट आपको बेस्ट लगा कॉमेंट में जरूर बताएं तब तक के लिए धन्यवाद